नमस्कार, आप सबका मेरे channel Bindaas cooking with Ritu में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी इटालियन स्टाइल चीज़ स्टिक्स। ये चीज़ स्टिक्स बहुत टेस्टी बनती हैं खाने में और स्टार्टर के तौर पे भी हम इन्हें सर्व कर सकते हैं और tea time snack के तौर पे भी। बच्चों को ये बहुत ही टेस्टी लगेंगी। इन्हें बनाने के लिए हमें चाहिए तीन medium sized के आलू जिन्हें मैंने उबाल कर घिस लिया है, एक दो चीज़ क्यूब जिन्हें मैंने घिसा है, दो टेबल स्पून क्रीम, दो टेबल स्पून mozzerella cheese और दो टेबल स्पून corn जिन्हें मैंने दरदरा पीस लिया है। सबसे पहले हम आलू जो हमने मैश कर लिया है उसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसके बाद बाकी का सामान भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये मैंने mozzerella cheese, ये डाइस था और दो मैंने दो टेबल स्पून लिया है। इसके बाद हम इसके अंदर दो चम्मच corn जिन्हें मैंने दरदरा पीसा था वो ऐड कर देंगे। फिर हम इसके अंदर cheese cubes ऐड कर देंगे। आप चाहें तो सिंपल पनीर भी इसके अंदर इसकी जगह डाल सकते हैं। अब मैं इसमें दो टीस्पून क्रीम डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें मलाई डाल सकते हैं जो घर में हर समय मौजूद होती है। अब एक चम्मच मैंने तिल डाल दिए हैं, सफ़ेद तिल। एक चम्मच मैंने parsley डाल दिया है। हाफ़ टी स्पून मैंने oregano डाला है। हाफ़ टी स्पून मैंने peri peri मिर्च डाल दी है। हाफ़ टी स्पून मैंने लहसुन पाउडर डाल दिया है। हाफ़ टी स्पून मैंने पास्ता seasoning डाल दी है। हाफ़ टी स्पून मैंने नमक डाल दिया है। नमक चीज़ में होता है तो हमें कम डालना है। हाफ़ टी स्पून मैंने काली मिर्च डाल दी है। अब हम इसके अंदर दो टेबल स्पून मैदा और दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे। सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मसलते हुए मिला लेंगे और एक डो का फॉर्म देंगे। इस तरह से हमें सारे मसाले अच्छी तरह मिला लेने हैं। अगर आपके पास parsley ना हो तो आप हरा धनिया डाल सकते हैं। peri peri मिर्च की जगह आप लाल मिर्च इस्तेमाल कर सकते हैं। और oregano और pizza seasoning सबके घर में मिल जाती है जो लोग पिज़्ज़ा वगैरह घर में बनाते हैं। इस तरह से हम इसे धीरे धीरे बेलते हुए हाफ इंच मोटी एक स्टिक काट लेंगे। अगर आपको बेलने में दिक्कत आ रही हो तो आप इस तरह किसी साफ पॉलीथीन के अंदर इस तरह से इसे बेल सकते हैं। इससे इसकी बहुत ही अच्छी और एक सार शेप आएगी। इस तरह से इसे हमने तैयार कर लिया है। अब हम पॉलीथीन की जगह किसी और जो क्लिंग रैप आता है उसके अंदर भी इसे लपेट सकते हैं। इस तरह से मैं आपको दिखाती हूँ, आप इसे इस तरह क्लिंग रैप में भी लपेट सकते हैं। अच्छी तरह से हमें इसे लपेट लेना है और बिल्कुल एक सार शेप दे देनी है और बेल बेल कर बिल्कुल प्लेन गोल बेल लेना है इस तरह से।
अब हमें इसे इस तरह पैक कर देना है और फ्रीज़र में दो से तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देना है। क्योंकि हमने इसमें चीज़ और क्रीम मिक्स की है तो इसे फ्रीज़र में दो से तीन घंटे के लिए रखना ज़रूरी है। दो तीन घंटे के बाद हम इसे इस तरह से निकालेंगे और इसकी इस तरह से स्टिक्स काट लेंगे। इस समय अगर आपको ये थोड़ा सा चिपचिपा लगे तो आप इस पर थोड़ा मैदा छिड़क सकते हैं, जिससे इसका बिल्कुल सही शेप भी आएगा और आपको ये आराम से काटने में दिक्कत भी नहीं होगी। इस तरह से हम इसकी स्टिक्स काट कर रख लेंगे। आप इसे पहले से बना के तैयार कर सकते हैं और जब आपको खाना हो या सर्व करना हो तो उस समय आप इसे फ्राई कर सकते हैं। अब हम एक फ्राइंग पैन के अंदर ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। मीडियम फ्लेम के ऊपर हमें धीरे धीरे एक एक स्टिक इसके अंदर डालती जानी है और गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेनी है। इन्हें तलने में मुझे पाँच से सात मिनट का समय लगा है। ऊपर से ये बहुत ही करारी और कुरकुरी होंगी और मसाले होने के कारण ये बिल्कुल अलग फ्लेवर देंगी, क्योंकि इसमें हमने पास्ता और पिज़्ज़ा के मसाले ऐड किए हैं। इस तरह से पाँच से सात मिनट तक हमें इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है। अब ये काफ़ी हद तक गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। अगर आप चाहें तो इन्हें इसी समय निकाल सकते हैं और अगर आपको थोड़ा सा और इन्हें करारा करना हो तो आप उस तरह से भी इन्हें और दो मिनट तक और तल सकते हैं। आप इन्हें धनिया पुदीने की चटनी, सॉस के साथ, मेयोनीज़ के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप इन्हें सर्व कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी बनेंगी और बहुत अच्छी भी लगेंगी। बच्चों को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। अगर आप इन्हें ज़रा ज़्यादा चटपटा बनाना चाहते हैं तो आप इसके अंदर थोड़ी सी लाल मिर्च इसके अंदर और डाल सकते हैं। पर अभी इनका टेस्ट बहुत परफेक्ट है और बहुत ही टेस्टी बनी है। अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद।